Hi everyone, welcome back to my channel और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगो स्टार्टिंग से बताऊंगी कि आपको क्या क्या अप्लाइ करना चाहिए कंसीलर का अप्लाइ करना चाहिए, फाउंडेशन, कलर करेक्शन यह सारी चीज़े मैं आपको स्टेप बाइ स्टेप सिखाऊंगी क्यूंकि मेकप में आप लोगों को बहुत सारी प्राबलम सारी है तो चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम हमेशा, आपको हमेशा अप्लाइ करना है अच्छे सी कोई भी मॉश्चराइजिंग क्रीम अगर आपका make-up बहुत दो ब्लैक हो जाता है या ग्रे पर जाता है या फिर फटा-फटा सा दिखता है तो आपको यहां पर सबसे पहले आपको बहुत अच्छे से apply करना होगा अच्छा सा moisturizer यहां पर मैंने निविया का moisturizer apply किया है now next मैं apply करूंगी primer primer हम हमेशा make-up के पहले apply करते है moisturizer के बाद क्योंकि primer से make-up जो होता है वो long lasting रहता है और skin में भी बहुत दा harmful chemicals जो होते हैं foundations में concealer में वो सारी चीजें भी primer अपने skin से बचाता है now next यहां पर मैं कर रही हूँ अब LA pro का मैंने यहां पर orange color का color correction लिया है जब भी आप foundation apply करेंगे उससे पहले बहुत important है कि आप अपने client के face पर check कर ले कि अगर कहीं पर darkness है तो आपको orange color के color correction से correct करना होता है और अगर कहीं पर redness है तो फिर आपको green color के concealer से अच्छे से blend करना होता है तो यहां पर मैंने orange color का concealer लगा लिया है उसके बार मैंने इसको beauty blender की help से blend कर लिया इस और आप लोग को beauty blender नहीं आता कि किस तरीके से हमें use करना चाहिए तो मैंने इसके लिए एक अलग से video बनाया हुआ है separate video जिसमें कि आपको पता चलेगा कि किस तरीके से आप apply करत करते हैं foundation को और इसके अलावा किस तरीके से आप blend करते हैं beauty blender की help से नेक्स में यहां पर ले रही हूँ चार मिसी का foundation okay so मैं आपको इस वीडियो में के एंड में बताने वाली हूँ क्योंकि इंस्टाग्राम पे बहुत जड़ा फेमस था चार मिसी का foundation और मैंने यह ट्राइ किया पहली बार ही ट्राइ किया इसका review मैं वीडियो के एंड में दूंगी कि मुझे किस तरीके का foundation लगा मैंने इसको अच्छे से पूरे फेस पर अच्छे से brush की help से apply कर लिया था now next मैंने यहां पर beauty blender की help से again blend कर लिया मैं जातर concealer foundations जो भी होते हैं यह सारी चीज़ें जो face पर हम base बनाते हैं उनको मैं हमेशा beauty blender की help से ही blend करती हूँ क्योंकि मुझे brush की help से उतना अच्छा blending दिखत पर bridge of the nose हलका सा chin पर और forehead पर ऐसा यह जो होती है यह 3D technique कहलाती है इससे जिते भी आपके जो भी आपको part enhance करना है basically हमारे face का जो enhancing part होता है वो यह होता है जहां पर मैंने concealer apply किया है और again मैं इस concealer को beauty blender की help से blend कर लूँगे now इसके बाद मैंने PAC का translation powder लिया है अब यह हम क्यों क को समझाया है यह इसलिए करना पड़ता है कि जिसे की कोई भी fine lines wrinkles ना पढ़े smile lines भी ना पढ़े और जो हमने foundation और concealer apply किया वह बहुत अच्छे सेट हो जाए मैं यहां पर स्टार्ट कर रही हूं eye makeup के लिए मैं यहां पर white color का base apply कर रही हूं यह मेरा crylon का shade है white shade आप चाहें त यह step बहुत important है अगर आपको अपना eye shadow को long lasting रखना है और आपको दिखाना है कि पोप-up color दिखें क्योंकि मैं यह जो आज eye makeup करूंगी यह थोड़ा सा light makeup eye makeup light जो करने वाली मतलब I mean pink color shade करने वाली मैं भी आपको दिखाऊंगी तो वह होता है वह हमेशा अगर आप concealer या फिर fluffy eye shadow blending brush में नव मैं इसको start करूंगी outer view से और inner corner तक लेकर जाओंगी कुछ इस तरीके से eye shadow जब भी मैं करती हूँ आपको बहुत ही easily समझ में आएगा और मैं eye lid तक लेकर जाओंगी बहुत जादा ऊपर भी नहीं उठाओंगी नव नेक्स मैं यहां पर dark brown shade लोंगी और उसको भी मैं सेम इसी तरीके से apply करूंगी और मैं यह center of the eyes पर apply करके अच्छे से blend करूंगी दो नवाइस पर लोंगी यहां पर same eye shadow palette से light pink shade light pink shade लोंगी और इसको मैं apply करूंगी अगेन आउट वी से eye lid के ऊपर आप देख सकते हो कि कितना अच्छा सा shade आ रहा है यहां पर नव नेक्स पर यहां पर जो मेरी eye shadow palette में जो shimmer eye shadow है मला बहुत ही ज्यादा shimmer नहीं है बलुकुल हलका हलका सा pressed shimmer है उसको मैं finger tip की help से center of the eyes पर apply करूंगी कुछ ऐससे अब जितना भी मैंने translation powder apply किया था एक fluffy brush की help से मैं सारा translation powder को हटा दूंगी नव एक यहां पर tip है जो भी beginner है और उनको eyeliner लगाने में problem आती है तो यहां पर आप काजल pencil का use कर सकते हैं मैंने यहां पर faces canada की काजल pencil को as a liner apply किया है और उसके बाद एक angular brush की help से अच्छा से smurge कर में ही यह shimmer वाला जो eyeshadow होते हैं वह है और मैंने इसको फिंगर टिप की help से थोड़ा सा intense look करें सेंटर आइज पर apply किया है कुछ ऐसे तरीके से जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं चुकि मेरी जो client है उनकी eyebrows बहुत जादा light थी तो मैंने यहां पर forever 52 का brow gel लिया है और इ जैसे eyebrows को set किया है ना नेक्स उसको मैं एक mascara brush की help से कॉम कर लूगी तो जितना भी extra जहां पर मैंने अप्लाई किया होगा वह सही लगने लगेगा और बहुत जादा नैच्रल सी eyebrow लगेंगी यहां पर शुगर का ब्रॉंजर यूज करी हूँ फेस को थोड़ा सा you know scalp look देने क के लिए बहुत जादा इनकी फेस पर दरुवत नहीं थी तो लेकिन बट मैंने स्टिल दिया जिसे की फोटो वगर अच्छा आते हैं ऐसे टेक्निक्स आप भी apply कर सकते है ना नेक्स मैंने यहां पर forever 52 का blusher यूज किया है और blusher के बार मैं आप पर यूज कर रही हूँ हा ब्लश को आप जब भी अगर बिगनर है तो क्राइन को बोल सकते हैं कि smile करें और जहां पर अपलिफ्ट होते हैं वहां पर ब्लश कर दें और highlighter के लिए भी सेम आप स्माइल करके करा सकते हैं एक फैन ब्रुश की हैं से आपको highlighter apply करना होता है highlighter हमेशा आप चीक बोन्स पर ब् मैं fake eyelashes apply कर रही हूं और अगर आप लोगों को यह जानना है कि fake eyelashes आप कैसे apply कर सकते हैं तो इसके मैंने अलग से छोटे छोटे वीडियो बना रहे हुए हैं वहां पर जाकर आप देख सकते हैं ना यहाँ पर मैं L'Oreal की lipstick यूज़ कर रही हूं जो की एक brownish touch में है आप देख स इतना हाइप है चार्मी सी मिलानों का foundation को लेकर और तेने reviews है आइटिंक और पेड रिव्यूज होते हैं और मुझे कुछ ज्यादा पसंद नहीं आया और अगर आप beginner हैं तो मैं आपको बिल्कुल भी suggest नहीं करूंगी बिकर्स इसको blend करने में बहुत ज्यादा टफ था anyways thank you so very much for watching अब हम मिलें अपने नेक्स क्लास में बाबाई टेक केर